Hello everyone, welcome. Now we will study the subject Radiation Physics of DRT part first. तो जैसा कि रेडिएशन फिजिक्स में अपन पढ़ रहे थे इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म के बारे में हमने डिस्कस किया, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के बारे में डिस्कस किया। दैट मीन्स कि ये जितने भी फिजिक्स के बारे में हमने पढ़ा था या फिर फिजिक्स के जो भी टॉपिक्स थे वो सारे के सारे आपके नॉर्मल फिजिक्स के टॉपिक्स थे, बेसिक फिजिक्स के टॉपिक थे जो कि आप ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में डिस्कस करके आ चुके हो। दैट मीन्स कि अपनी जो रेडिएशन फिजिक्स, अपन जो सब्जेक्ट का नाम ले रहे हैं रेडिएशन फिजिक्स, रेडिएशन फिजिक्स के बारे में हमने अभी तक यहाँ पे डिस्कस नहीं किया है। तो जैसा कि रेडिएशन फिजिक्स को स्टार्ट करने से पहले एक अपना basic concept, that means basic physics का एक छोटा सा टॉपिक रह जाता है, उसको हम डिस्कस करेंगे, देन हम स्टार्ट करेंगे रेडिएशन फिजिक्स के बारे में। जैसा कि अब आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे अपना टॉपिक है आज का बेसिक कंसेप्ट्स। वैसे देखा जाए तो ये जो बेसिक कंसेप्ट्स का जो टॉपिक था ये एक बार अपनी ऑफलाइन क्लासेस में हो चुका था, इस वजह से स्टार्टिंग में इसको अपन ने नहीं कराया था, बट अब इसको online classes में भी अपन कर लेते हैं। तो बेसिक कंसेप्ट से हम ये समझते हैं सबसे पहली बात कि जो नॉर्मल फिजिक्स के बेसिक टॉपिक्स जो कि आप सेवन्थ, एट्थ या फिर नाइन्थ के अंदर जो आपने डिस्कस किए थे, कुछ छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं, ईजी से आसान से। कई बार इनका क्वेश्चन शॉर्ट नोट में आता है अपने पेपर्स के अंदर, दैट मीन्स अपने सिलेबस में आती हैं ये चीज़ें। तो दैट मीन्स यहाँ पे अपन आज बेसिक कंसेप्ट्स को क्लियर करेंगे। बेसिक कंसेप्ट्स को क्लियर करने के बाद में हम रेडिएशन फिजिक्स के बारे में स्टडी करेंगे। तो बेसिक कंसेप्ट्स में सबसे पहले अपना जो है दैट मीन्स जो अपना फर्स्ट टॉपिक है वो है यूनिट। यूनिट दैट मीन्स जिसको हिंदी में आप इकाई बोलते हो, ठीक है। दैट मीन्स कि आप फिजिक्स के अंदर आपकी बहुत सारी क्वांटिटीज़, राशियाँ होती हैं, ठीक है। लेंथ हुआ, मास हुआ, ठीक है, इनको आप किसमें नापते हो, दैट मीन्स इनकी कुछ ना कुछ तो इकाई होती है। या फिर जब भी आप कोई भी डेफिनेशन लिखते हो किसी भी क्वांटिटी के, तो लास्ट के अंदर आप लोग लिखते हो ऐसा unit of this and this, ठीक है। दैट मीन्स यूनिट है क्या चीज़, बहुत बेसिक सी चीज़ है ये, आप समझते हो, आपको पता है, बट डेफिनेशन लिखना थोड़ा सा कठिन हो जाता है। तो दैट मीन्स आज हम सबसे पहले यूनिट इकाई के बारे में डिस्कस करते हैं कि यूनिट क्या होती है। To study the matter and energy and their various properties, measurement of the physical quantities such as length, mass and times are needed.
जैसा कि कोई भी क्वांटिटी या फिर कोई भी पदार्थ, ठीक है, मैटर की अगर अपन बात करें, कोई भी पदार्थ, अगर आपको उसकी प्रॉपर्टीज़, उसकी विशेषताओं के बारे में पढ़ना है या फिर उसकी विशेषताओं के बारे में पता लगाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसको मेजरमेंट करना पड़ेगा। और मेजरमेंट करने के लिए आपको वहाँ पे क्या चाहिएगी, यूनिट चाहिएगी, ठीक है। That means किसी भी आप क्वांटिटी का मेजरमेंट करते हो तो मेजरमेंट करने के लिए आपको जो टर्म चाहिए, ठीक है, जो शब्द चाहिए, वो शब्द ही क्या कहलाती है, यूनिट कहलाती है। That means to study the matter, किसी भी पदार्थ के बारे में स्टडी करने के लिए, उसकी एनर्जी के बारे में, उसकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में, measurement of physical quantities such as length, mass and time. For example लिया इन्होंने उदाहरण के तौर पे देख, जैसे आपकी लेंथ हुई, मास हुआ, टाइम हुआ, इन सब ये जो क्वांटिटीज़ हैं ये फिजिकल क्वांटिटीज़, इनकी मेजरमेंट करने के लिए जो टर्म आपको चाहिएगी वो टर्म ही क्या कहलाती है, यूनिट कहलाती है। Any physical quantity is measured accurately in terms of its own term are known as unit. That means कि कोई भी फिजिकल क्वांटिटी हो उसको जब आप नापते हो तो उसके लिए एक अलग से और एक स्पेशल टर्म यूज़ किया जाती है, एक शब्द यूज़ किया जाता है, और वो शब्द ही क्या कहलाता है आपका, यूनिट कहलाता है। यूनिट हैव टू टाइप्स। अब जैसे कि अपन यहाँ पे यूनिट के टाइप्स की अगर बात करें तो दो प्रकार की यूनिट होती है, एक फंडामेंटल और एक डेराइव्ड यूनिट। एग्जाम्पल के तौर पे अगर अपन यूनिट की बात लेकर चलें तो फॉर एग्जाम्पल आपकी क्वांटिटी है लेंथ, ठीक है, लेंथ को अगर आप नापते हो तो फॉर एग्जांपल अगर आपके पास यूनिट नहीं है तो आप वहाँ पे करते रहोगे पाँच चार दस बारह, लेकिन आपको ये नहीं पता कि ये है क्या। बट जब आपके पास यूनिट है तो आपको पता है कि मीटर, सेंटीमीटर, मिलीमीटर, ये सब क्या है, इसकी यूनिट है, ठीक है। इसी प्रकार से आपका मास है, मास की यूनिट आपकी क्या होगी, किलोग्राम। दैट मीन्स उसको नापने के लिए जो एक टर्म यूज़ की जाती है, जो शब्द यूज़ किया जाता है, वो शब्द क्या कहलाता है, यूनिट कहलाता है। अब अगर अपन यूनिट के टाइप्स की बात करें तो यूनिट दो प्रकार की होती है, एक फंडामेंटल यूनिट और एक डेराइव्ड यूनिट। इनके बारे में भी अभी अपन डिस्कस करेंगे। Now we will discuss about the first type of the unit which is known as fundamental unit. That means कि अपन पहले टाइप की, पहले प्रकार की यहाँ पे बात कर रहे हैं जिसे आप फंडामेंटल यूनिट बोलते हो। फंडामेंटल दैट मीन्स इस वर्ड से आप यहाँ पे समझते हो, साफ सी बात है कि ये स्वतंत्र होती हैं, ठीक है, इनका खुद का बेस होता है, खुद पे डिपेंडेंट होती है, मतलब इंडिपेंडेंट होती है, खुद पे ही डिपेंड होती है, किसी और पे डिपेंड नहीं होती, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आपकी जो आप एग्जाम्पल पे समझो, फॉर एग्जाम्पल लेंथ है आपकी, लेंथ की यूनिट क्या आपकी मीटर है, स्वतंत्र है, किसी पे डिपेंड नहीं है। इसी प्रकार से मास की यूनिट आपकी किलोग्राम हुई, टाइम की यूनिट आपकी सेकंड हुई, ये सब स्वतंत्र है और किसी पे डिपेंड नहीं है, इनका खुद का बेस है। वो यूनिट्स आपकी क्या कहलाती है, फंडामेंटल यूनिट कहलाती हैं।
The units which are independent of one another and have their own standard base are called fundamental units. That means कि वो यूनिट्स जो क्या हो, इंडिपेंडेंट हो किसी और से, दैट मीन्स वो किसी पे डिपेंडेंट नहीं है, and their own standard base, और उनके पास उनका खुद का बेस होता है, खुद का आधार होता है। वो यूनिट्स कौन सी यूनिट कहलाती हैं? फंडामेंटल यूनिट कहलाती हैं। The units of all other physical quantities can be obtained from the fundamental units. जैसे कि अगर अपन बात करते हैं दूसरी यूनिट्स की, ये तो आपकी फंडामेंटल भी, इसके अलावा जो भी यूनिट्स है, ठीक है, अपन चाहे वो डेराइव्ड यूनिट हो या फिर और भी किसी भी फिजिकल क्वांटिटी की कोई भी यूनिट है, वो सारी की सारी यूनिट निकल के कहाँ से आती है? दैट मीन्स फंडामेंटल यूनिट से। डेराइव्ड यूनिट की जब आप डेफिनेशन पढ़ोगे तो आपको वहाँ पे पता चलेगा कि डेराइव्ड यूनिट डिपेंडेंट होती है, उनका खुद का बेस नहीं होता है। तो दैट मीन्स वो निकल के कहाँ से है या फिर उनका बेस क्या है, उनका बेस फंडामेंटल यूनिट होता है, ठीक है। दैट मीन्स फंडामेंटल यूनिट खुद में अपने आप में स्वतंत्र है, इनका खुद का बेस है, किसी पे डिपेंडेंट नहीं है, वो यूनिट्स आपकी फंडामेंटल यूनिट्स कहलाती हैं। और बाकी की जो दूसरी यूनिट्स है जितनी भी, वो सारी की सारी बनती कहाँ से है या फिर निकलती कहाँ से है? फंडामेंटल से, बिकॉज उनका बेस कौन सा होता है? फंडामेंटल यूनिट होता है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर अपन लेके चले तो मास की यूनिट किलोग्राम, डिपेंडेंट नहीं है किसी पे भी, इंडिपेंडेंट है। इसी तरीके से लेंथ की यूनिट आपकी मीटर होती है और टाइम की यूनिट आपकी क्या होती है? सेकेंड होती है। दैट मीन्स ये आपके यूनिट्स फंडामेंटल यूनिट्स है which are independent and their own standard base, उनके पास उनका खुद का बेस होता है। ये आपकी फंडामेंटल यूनिट्स कहलाती है। अब अपन बात करते हैं डेराइव्ड यूनिट की। डेराइव्ड यूनिट की अगर बात की जाए, डेराइव्ड दैट मीन्स किसी और से डेराइव होना, किसी और से निकल के आना, कहीं और से उनका उत्पन्न होना, ठीक है। तो that means the units which are not having their own standard base and obtained from the fundamental units are called derived unit. That means उस प्रकार की यूनिट्स, उस प्रकार की इकाई जिनके पास खुद का कोई भी बेस नहीं होता है, खुद का कोई भी आधार नहीं होता है और ना ही वो इंडिपेंडेंट होती है, वो क्या होती है? डिपेंडेंट होती है। और किस पे डिपेंडेंट होती है? फंडामेंटल यूनिट्स पे। दैट मीन्स कि फंडामेंटल यूनिट्स उनका बेस होता है और फंडामेंटल यूनिट से ही वो क्या होती हैं? डेराइव होती है। तो इस प्रकार की जो यूनिट्स होती हैं वो आपकी कहलाती है डेराइव यूनिट। अब इनको आप समझिए, यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे आपकी जो फिजिकल क्वांटिटी है वो एरिया, क्षेत्र। अब क्षेत्र की यूनिट आपकी क्या आई? मीटर स्क्वायर। बट यहाँ पे मीटर स्क्वायर में जो मीटर है वो किसकी यूनिट है? लेंथ की यूनिट है। That means कि जो एरिया की यूनिट थी वो डिपेंडेंट किसकी यूनिट पे हुई? लेंथ की यूनिट पे हुई, ठीक है। That means metre यहाँ पे क्या थी? एक फंडामेंटल यूनिट थी। और अब जो मीटर स्क्वायर जो यूनिट है ये वो आपकी कौन सी यूनिट है? डेराइव्ड यूनिट है। और डेराइव्ड यूनिट फंडामेंटल यूनिट से मिलकर बनी है। दो फंडामेंटल यूनिट यहाँ पे मिली है, एक मीटर और दूसरी भी मीटर। जब आप इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन करते हो तो आपको मिली मीटर स्क्वायर, ठीक है। इसी प्रकार से दूसरी क्वांटिटी है आपके पास वेलोसिटी। वेलोसिटी की यूनिट है मीटर पर सेकेंड। यहाँ पे भी दो फंडामेंटल यूनिट मिलके एक डेराइव्ड यूनिट बना रही है। फर्स्ट फंडामेंटल यूनिट है आपकी मीटर और दूसरी फंडामेंटल यूनिट है सेकेंड। फर्स्ट मीटर आपकी लेंथ की है, दूसरी जो आपकी सेकेंड है वो टाइम की है। That means कि दो फंडामेंटल यूनिट की सहायता से आपने क्या किया यहाँ पे, एक डेराइव्ड यूनिट डेराइव की है। इसी प्रकार से डेंसिटी की अगर आप, आप बात करते हो तो डेंसिटी में भी किलोग्राम और मीटर क्यूब, ठीक है। That means kilogram upon metre cube है। तो यहाँ पे भी ये जो पूरी यूनिट है ये किसका ग्रुप है? फंडामेंटल यूनिट्स का ग्रुप है, फंडामेंटल यूनिट से ही मिलकर बनी है। एक बार दोबारा समझना इस चीज़ को। That means कि जितनी भी आपकी डेराइव्ड यूनिट होती है उनके पास ना तो खुद का बेस होता है और वो डिपेंडेंट होती है, that means ना वो इंडिपेंडेंट होती है। निकलती कहाँ से है, कहाँ से प्रोड्यूस होती है? फंडामेंटल यूनिट से। That means इनका बेस क्या होता है? फंडामेंटल यूनिट होता है। और इस प्रकार की जो यूनिट्स होती हैं वो आपकी कहलाती है डेराइव्ड यूनिट। एग्जाम्पल के तौर पे अपन ने यहाँ पे लिखा एरिया की यूनिट मीटर स्क्वायर, जहाँ पे मीटर एक फंडामेंटल यूनिट है। वेलोसिटी मीटर पर सेकंड, जहाँ पे मीटर एक फंडामेंटल यूनिट है, सेकंड एक फंडामेंटल यूनिट है। Density is equal to kilogram upon metre cube, जहाँ पे किलोग्राम भी एक फंडामेंटल यूनिट है और मीटर भी एक फंडामेंटल यूनिट है। That means fundamental units की सहायता से आपने डेराइव्ड यूनिट यहाँ पे डेराइव की है। अब अपन बात करते हैं एसआई यूनिट की। एसआई यूनिट that means इसकी फुल फॉर्म होती है सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल यूनिट। सबसे पहले अपन बात करते हैं इसकी इसकी ज़रूरत अपने को क्यों पड़ी। इसमें हुआ ये कि अलग-अलग कंट्रीज़ अपनी, ठीक है, अलग-अलग जगह क्वांटिटीज़ तो अपनी एक ही है, लेंथ तो यहाँ पे भी लेंथ रहेगी, लेंथ वहाँ पे भी लेंथ रहेगी, ठीक है। बट हुआ क्या कि सबने अपनी अपनी यूनिट्स बना रखी थी। कोई लेंथ को मास में नाप रहा है तो कोई लेंथ को, सॉरी, कोई लेंथ को मीटर में नाप रहा है तो कोई लेंथ को सेंटीमीटर में नाप रहा है, या फिर जैसा कि अपन बात कर सकते हैं कि लेंथ किस, सबने अलग-अलग यूनिट डेराइव कर ली, ठीक है, सबने अपनी अपनी यूनिट्स स्टैंडर्ड यूनिट्स बना ली। बट बाद में हुआ क्या कि जब आप इंटरचेंज करते हो या आप कन्वर्सेशन करते हो तो वहाँ पे इन चीज़ों में प्रॉब्लम आती है। तो इसलिए एक सिस्टम बनाया गया जो कि इंटरनेशनल था। दैट मीन्स कि अब ये units that means all over world सारे के सारे जितने भी फिजिकल क्वांटिटीज है उनके लिए ये यूनिट्स काम में ली जाएंगी, ठीक है, ताकि कन्वर्सेशन के अंदर कोई प्रॉब्लम ना हो। तो over the years many systems of units such as F P S, C G S, M K S and R M K S have been used. That means कि कुछ सालों पहले बहुत सारे सिस्टम्स यूज़ किए जाते थे, ठीक है। यूनिट के system C G S, F P S, M K S, R K, R M K S use किए जाते थे। दैट मीन्स कि अपन एग्जाम्पल के तौर पे लेके चले तो फॉर एग्जाम्पल जैसे इंडिया अपना एम के एस यूज़ कर रहा है, फिर नेपाल है वो सी जी एस यूज़ कर रहा है, Australia F P S use कर रहा है। दैट मीन्स सभी अपने अपने सिस्टम्स यूज़ कर रहे थे। तो इससे क्या हुई, प्रॉब्लम्स क्रिएट होने लगी। तो फिर क्या किया गया, in 1961 the new system of unit, the system of international unit S I unit was introduce. तो 1961 के अंदर एक नया सिस्टम बनाया गया जिसको हम बोलते हैं S I unit system. That means system of international, एक इंटरनेशनल सिस्टम बना देगा। अब इस सिस्टम में क्या किया गया कि सारी की सारी यूनिट्स डाल दी गई जो कि ऑल ओवर वर्ल्ड एक साथ, दैट मीन्स वही यूज़ की जाती है। The S I system is superior to all other systems and more convenient in practice. That means कि एस आई सिस्टम, ये जो बाकी के जो सिस्टम थे F P S, C G S, M K S, R K M, R M K S, इन सबसे सुपीरियर था, अच्छा था और ज़्यादातर फिर यही काम में आने लगा। Now this system is used throughout the world, और अब ये system throughout the world that means पूरे संसार में यूज़ किया जाता है। S I system, system of international unit, आप इसके वर्ड से ही यहाँ पे समझ सकते हो, इंटरनेशनल वर्ड आ रहा है, दैट मीन्स कि ये ऑल ओवर वर्ल्ड में यूज़ किया जाएगा। या फिर अगर इसके लेवल की बात करें तो इंटरनेशनल लेवल का एक सिस्टम है। अब इस सिस्टम में होता है क्या, इस सिस्टम के अंदर सात तो आपकी फंडामेंटल यूनिट है और दो सप्लीमेंट्री यूनिट है। नौ यूनिट्स डाली गई, उसके बाद में जितनी भी डेराइव्ड यूनिट्स थी वो सब फंडामेंटल यूनिट के बेस पे डेराइव की गई। There are seven fundamental units and two supplementary units in the SI system as shown in the table. SI system के अंदर नौ यूनिट्स डाली गई थी, जिसमें से सात तो आपकी फंडामेंटल यूनिट्स थी और दो सप्लीमेंट्री यूनिट्स थी, और फिर बाकी की जितनी भी डेराइव्ड यूनिट बची वो किससे डेराइव की गई, फंडामेंटल यूनिट से डेराइव की जाती हैं या फिर की गई। अब अपन ये देख लेते हैं नौ यूनिट कौन कौन सी हैं, जैसा कि आपको टेबल में यहाँ पे शो हो रहा है। Physical quantity, unit and symbol, ठीक है, तीन चीज़ें आपको दिखे हैं टेबल में, राशि, उसके यूनिट दैट मीन्स उसकी इकाई, और उसका सिंबल दैट मीन्स चिन्ह। सबसे पहले अगर अपन बात करें लेंथ, तो लेंथ की यूनिट थी मीटर और इसको हम स्मॉल एम से डिनोट करते हैं। मास, मास की यूनिट किलोग्राम, जिसको केजी से डिनोट किया जाता है।
टाइम की यूनिट सेकेंड, जिसको एस से डिनोट किया जाता है। इलेक्ट्रिक करंट, जिसकी यूनिट क्या होती है, एम्पेयर, और इसको कैपिटल ए से हम डिनोट करते हैं। टेम्परेचर, टेम्परेचर की यूनिट होती है केल्विन, जिसको आप कैपिटल के से डिनोट करते हो। जैसा कि आप फिजिक्स के अंदर कभी भी डेरिवेशन करते हो तो आपका टेम्परेचर अगर डिग्री सेल्सियस में या फिर डिग्री फ़ारेनहाइट में, तो आप उसको पहले क्या करते थे, केल्विन में कन्वर्ट करते हो, देन आप उसको किसमें काम में लेते थे, न्यूमेरिकल्स में काम में लेते थे। बिकॉज जो ऐसा ही सिस्टम हो वो आपको क्या बताता है कि टेम्परेचर की यूनिट केल्विन होती है। Luminous intensity, that means light की या फिर आपकी जो भी इंटेंसिटी की अगर अपन बात करें, तीव्रता की अगर अपन बात करें, चाहे वो लाइट की हो या फिर वो साउंड वेव की हो, किसी भी वेव की, तो उसकी जो यूनिट होती है वो होती है कैंडेला, जिसको आप स्मॉल सी डी से डिनोट करते हो। अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, किसी भी सब्सटेंस या फिर पदार्थ का अमाउंट कितना है, उसके लिए मोल, जो कि आप पढ़ चुके हो मोल क्या होता है, और इसको हम सिंबल इसका है M O L. Plane angle radian, इसकी यूनिट होती है रेडियन और सिंबल होता है R A D, rad. Solid angle की अगर बात की जाए तो सॉलिड एंगल की यूनिट होती है स्टेरेडियन और इसका सिंबल होता है अपना एस आर। दैट मीन्स ये नो फिजिकल क्वांटिटी है और इनकी ये नो यूनिट्स हैं और नो सिंबल्स हैं, जो कि आपकी एसआई सिस्टम में आती हैं। सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल यूनिट्स के अंदर ये चीज़ें डाली गई थी। इसके बाद में जो बाकी की यूनिट्स बच गई हैं वो कौन सी होती हैं, आपकी डेराइव्ड यूनिट होती है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि डेराइव्ड यूनिट डिपेंडेंट होती है, इंडिपेंडेंट नहीं होती है, ना ही उनका खुद का बेस होता है। उनका बेस क्या होता है, आपका फंडामेंटल यूनिट होता है। तो डेराइव्ड यूनिट फिर कहाँ से डेराइव की जाती है, आपकी इन्हीं फंडामेंटल यूनिट से डेराइव की जाती हैं। और ये फंडामेंटल्स यूनिट्स या फिर ये जो ऐसा ही सिस्टम है, ये ऑल ओवर वर्ल्ड, पूरे संसार में यही सिस्टम अब यूज़ किया जाता है, जो कि 1961 के अंदर डेराइव किया गया था, इंट्रोड्यूस किया गया था। अब जैसा कि अभी अपन ने बात की यहाँ पे यूनिट की, यूनिट हो गई आपकी इकाई, किसी भी पदार्थ है उसकी प्रॉपर्टीज़ को आपने नापने के लिए ये चीज़ें बनाई। अब अपन बात करते हैं क्वांटिटी की, राशि, ठीक है। क्वांटिटी क्या होती है, दैट मीन्स यहाँ पे फिजिकल क्वांटिटी, अपन कोई भी आपका पदार्थ है उसकी जो अमाउंट होती है, ठीक है, कितना है, वो चीज़ें आपकी क्या कहलाती हैं, क्वांटिटी, राशियाँ कहलाती हैं। अब जो आपकी राशि होती है वो भी दो प्रकार की होती है, दैट मीन्स दो प्रकार की क्वांटिटीज़ होती हैं। एक होती है स्केलर क्वांटिटी और एक होती है आपकी वेक्टर क्वांटिटी। हिंदी में इनको बोलते हैं, एक को सदिश राशि और एक को बोलते हैं अदिश राशि। जैसा कि आप लोगों ने पढ़ा है कि सदिश, श दिस, दिस यानी दिशा, स यानी साथ, ठीक है, दैट मीन्स वो राशियाँ जहाँ पे दिशा होती है, दैट मीन्स डायरेक्शन होती है, वो तो कहलाते हैं आपके सदिश राशियाँ। और अगर अपन बात करें अदिश राशियाँ, ए दिशा, दैट मीन्स जहाँ पे दिशा नहीं होती, डायरेक्शन नहीं होती। फॉर एग्जाम्पल, अगर अपन एग्जाम्पल लेके चले तो आपकी जो दैट मीन्स जो अदिश राशियाँ हैं जिनमें डायरेक्शन नहीं होती। फॉर एग्जांपल आपका लेंथ है, ठीक है, लंबाई है, लंबाई का डायरेक्शन से कोई लेन देन नहीं है, डायरेक्शन कोई भी हो, आपकी लंबाई पाँच मीटर है तो पाँच मीटर ही रहेगी। बट अगर अपन बात करते हैं वेलोसिटी की, वेग की, तो वो आपका डिपेंड करता है डायरेक्शन पे, ठीक है। अपन बात करते हैं फोर्स की, तो वो बात, वो भी डिपेंड करता है आपके डायरेक्शन पे, ठीक है। दैट मीन्स जहाँ पे डायरेक्शन होती है वो क्वांटिटीज़ कहलाती हैं आपकी वेक्टर क्वांटिटीज़, सदिश राशियाँ, और जहाँ पे डायरेक्शन नहीं होती है वो कहलाती हैं अदिश राशियाँ, स्केलर क्वांटिटीज़। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं scalar quantities. Quantities that have only magnitude and no direction are called scalar quantities. Scalar quantities वो होती हैं जहाँ केवल मैग्नीट्यूड होता है, दैट मीन्स परिमाण होता है, वहाँ पे केवल डायरेक्शन नहीं होती है, और वो क्वांटिटीज़ क्या कहलाती हैं आपकी स्केलर क्वांटिटीज़ कहलाती हैं। To find the resultant of scalar quantities they are simply added algebraically. एक और फंडा है यहाँ पे, फंडा यही है कि जो स्केलर क्वांटिटीज़ है अगर आपको जोड़ना है उनको, दो या दो से ज़्यादा अधिक कोई भी राशियों को आपको जोड़ना है, तो जोड़ने का यहाँ पे सिंपल मेथड है। दैट्स मीन जो आपका अलजेब्रिक मेथड, जिस तरीके से आप सिंपल कोई कैलकुलेशन करते हो उसी तरीके से आप उनको जोड़ते हो तो वो आपका रिजल्टेंट निकलेगा, दैट मीन्स वहाँ पे सम निकलेगा। एग्जाम्पल है इसका लेंथ मास टाइम। लेंथ के लिए अगर आप लेके चलते हो फॉर एग्जाम्पल दो लेंथ आपकी, एक दो मीटर है और एक पाँच मीटर है, आपको टोटल करना है तो आपकी कितनी हो जाएंगी सात मीटर। दैट मीन्स आपने सिंपल अलजेब्रिक सम यहाँ पे किया है। बट वेक्टर क्वांटिटीज़ में ऐसा नहीं होता है। अब वेक्टर क्वांटिटीज़ में क्या होगा ये भी अपन डिस्कस कर लेते हैं। अब अपन बात करते हैं यहाँ पे वेक्टर क्वांटिटीज़ की। Quantities that have a magnitude as well as direction are called vector quantities. That means वो राशियाँ जिनमें परिमाण तो होता ही है पर परिमाण के साथ साथ उनमें दिशा भी होती है, उनके पास दिशा होती है, उनके पास डायरेक्शन होती है, वो क्वांटिटीज़ आपकी वेक्टर क्वांटिटीज़ कहलाती है। दैट मीन्स सदिश राशियाँ। To find the resultant of two or more vector quantities simply algebraic addition is not applicable. जैसा कि आपने स्केलर क्वांटिटीज़ के अंदर दो या दो से अधिक क्वांटिटीज़ को जोड़ने के लिए सिंपल अलजेब्रिक एडिशन किया था, वो वहाँ पे अप्लीकेबल था, बट ऐसा अप्लीकेबल यहाँ पे नहीं होता है। दैट मीन्स वेक्टर क्वांटिटी में आप ऐसा नहीं कर सकते कि दो और दो से अधिक राशियों को जोड़ने के लिए आप सिंपल अलजेब्रिक एडिशन मेथड वहाँ पे अप्लाई कर दो, वो वहाँ पे अप्लाई नहीं होगा। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, to addition of vector quantities is done by the parallelogram law और triangle law of vector addition. इसके लिए अलग से दो लॉ बनाए गए हैं, एक आपका triangle law of vector addition और दूसरा है parallelogram law of vector addition. अब ये जो लॉ है इनकी अगर बात की जाए तो ये आपने ट्वेल्थ के फिजिक्स में स्टार्टिंग के अंदर, दैट मीन्स ट्वेल्थ नहीं इलेवेंथ के फिजिक्स में ये चीज़ें पढ़ाई जाती हैं। बेसिक कंसेप्ट है, दो प्रकार के लो हैं, दैट मीन्स इनके लिए अलग से नियम बनाया गया है, उस नियम के अकॉर्डिंग आपको वेक्टर क्वांटिटीज़ ऐड करनी होगी। अब अब वेक्टर क्वांटिटीज़ के एग्जांपल अपन लेके चलते हैं। Displacement, force, velocity. That means displacement क्या होता है, इसके पास भी डायरेक्शन होती है, फोर्स के पास भी डायरेक्शन होती है, वेलोसिटी के पास भी क्या होती है, डायरेक्शन होती है। दैट मीन्स इनके पास में मैग्नीट्यूड तो है ही है, बट मैग्नीट्यूड के साथ साथ में डायरेक्शन भी है। तो ये आपके भी दो प्रकार की क्वांटिटी, एक स्केलर क्वांटिटी अदिश राशियाँ और दूसरी वेक्टर क्वांटिटी सदिश राशियाँ। अदिश राशियाँ जिनके पास दिशा नहीं होती, सदिश राशियाँ जिनके पास दिशा होती है। एग्जाम्पल अदिश राशियों का आपका है लेंथ, मास, टाइम, ठीक है। और वेक्टर क्वांटिटीज का अगर अपन एग्जाम्पल लेके चले तो displacement, force, velocity etcetera. Okay, thank you everyone.